बहुत समय पहले की बात है। दो दोस्त भीड इलाकों से होकर शहर जा रहे थे। गर्मी बहुत अधिक होने के कारण वो बीच बीच में रुकते और आराम करते। उन्होंने अपने साथ खाने पीने की भी कुछ चीजे रखी हुई थी। जब दोपहर में उन्हें भूख लगी तो दोनोंने एक जगा बैठ कर खाने का विचार किया। खाना खाते खाते दोनों में किसी बात को लेकर बहस छेड़ गई। और धीरे धीरे बात इतनी बढ़ गई कि एक दोस्त ने दूसरे को थपपर मार दिया। पर थपपर खाने के बाद भी दूसरा दोस्त चुप रहा और कोई विरोध नहीं किया। बस उसने पेड की एक तहनी उठाए और उससे मिटी पर लिख दिया। आज मेरे सबसे अच्छे दोस्त ने मुझे थपपर मारा। थोड़ी देर बाद उन्होंने पुनह यात्रा शुरू की, मन के कारण वो बिना एक दूसरे से बात किये, आगे बढ़ते जा रहे थे कि तभी थपपर खाए दोस्त के चीखने की आवाज आई, वो गलती से दलदल में फस गया था। दूसरे दोस्त ने तेजी दिखाते हुए उसकी मदद की और उसे दलदल से निकाल दिया। इस बार अब ही वो दोस्त कुछ नहीं बोला, उसने बस एक नुकीला पत्थर उठाया और एक विशाल पेड के तने पर लिखने लगा। आज मेरे सबसे अच्छे दोस्त ने मेरी जान बचाए। उसे ऐसा करते देख दूसरे मित्र से रहा नहीं गया और उसने पूछा, जब मैंने तुम्हें पत्थर मारा तो तुमने मित्टी पर लिखा, और जब मैंने तुम्हारी जान बचाए, तो तुम पेड के तने पर कुरेद कुरेद कर लिख रही हो, ऐसा क्यों? जब कोई तकलीफ दे तो हमें उसे अंदर तक नहीं बैठाना चाहिए, ताकि क्षमा रुपी हव तुमाएं इस मित्टी की तरह ही उस तकलीफ को हमारे जेहन से बहा ले जाएं। लेकिन जब कोई हमारे लिए कुछ अच्छा करें, तो उसे इतनी गहराई से अपने मन में बसा लेने चाहिए कि वो कभी हमारे जेहन से मितना सके। दोस्त का जवाब आया।